गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग यहाँ पर सीखने जा रहे हैं क्लास टेंथ CBSE में answer sheet का front page कैसे भरें। तो आप ध्यान दें, यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले लिखा हुआ है विषय सब्जेक्ट। तो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर, तो आप इसको यहाँ फिल करेंगे इंग्लिश और ब्रैकेट में मेंशन कर दें लैंग्वेज एंड लिटरेचर, इस तरह से। इसके बाद बच्चों यहाँ देख सकते हैं आप लिखा है परीक्षा का दिन एवं तिथि। जैसे आपका ये जो पेपर है ये मंडे को है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे Monday comma date of examination, तो यहाँ डेट लिखेंगे twenty six slash zero two और ट्वेंटी फोर। उत्तर देने का माध्यम, आप किस मीडियम में एग्जाम दे रहे हैं, तो यहाँ इंग्लिश लिखेंगे। प्रश्न पत्र के ऊपर दिए कोड को दर्शाएं। यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन पेपर में कोड दिया गया है वो मेंशन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए क्वेश्चन पेपर कोड दिया गया है two slash one slash two, तो यहाँ पर लिखेंगे आप टू वन टू। बच्चों इसके बाद दिया है अतिरिक्त उत्तर पुस्तिकाओं की संख्या। इस answer sheet के अलावा अगर आपने एक answer sheet और ली हुई है तो यहाँ जीरो वन लिखेंगे, अगर नहीं ली है तो जीरो लिखेंगे, अगर दो answer sheet ली है इसके अलावा तो यहाँ पर आप मेंशन करेंगे जीरो टू। इसके बाद if physically challenged tick the category, आप अगर इन कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर टिक लगाएंगे। जैसे बी ये किसके लिए है, ब्लाइंड के लिए, D deaf and dumb, H physically handicapped, S spastic, C डिसलेक्सिक। तो यहाँ पर अगर आप नहीं बिलोंग करते तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। और इसके बाद आप नीचे देखें वेदर राइटर प्रोवाइडेड, तो यहाँ पर आप लिखेंगे नो। आपको राइटर नहीं मिला तो नो लिखेंगे यहाँ पर। उसके बाद बच्चों यहाँ पर आते हैं, देखिए ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बहुत सावधानी पूर्वक आपको भरना है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए मेरा नाम है अरविंद, तो A R V I N D ये भर देंगे। और यहाँ ए के सामने वाले हिस्से में जहाँ पर ए आ रहा है उसको आप जो सर्कल फिल कर देंगे, बहुत सावधानी पूर्वक सर्कल के बाहर इंक ना जाए। आर यहाँ बहुत सावधानी पूर्वक आपको सारी चीज़ें फिल करनी है। उसके बाद वी, इसके बाद I, N, then D. देखिए ये सर्कल आप भर रहे हैं, बहुत सावधानी पूर्वक भरने हैं। यहाँ पर आपको भरते समय कोई भी दिक्कत आ रही है इसको फिल करने में, तो जो इन्विजिलेटर हैं उनसे आप पूछ सकते हैं। इसके बाद देखिए लिखा है अनुक्रमांक। सपोज ऐसे ही कोई नंबर भर देते हैं, two one five five one five seven. तो यहाँ भी फिल करेंगे टू के आगे टू वाले सर्कल को, इसके बाद वन वाले सर्कल को, फाइव। इन सर्कल को बहुत ध्यानपूर्वक आपको भरना है। फाइव, वन, फाइव और सेवन। और इसके बाद देखिए लिखा हुआ है विषय संख्या, इस सब्जेक्ट का कोड क्या है, ये आपको यहाँ पर भरना है। तो विषय कोड जैसे इंग्लिश है तो यहाँ आप लिखेंगे वन एट फोर। ये विषय कोड यहाँ भरना है और ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके एडमिट कार्ड पे होंगी। फिर भी कोई समस्या आती तो आप इन्विजिलेटर से तुरंत पूछें। वन एट फोर, यहाँ पर ये विषय कोड भी भर गया है। इसके बाद देखिए लिखा हुआ है केंद्र संख्या, ये आपके एडमिट कार्ड पे दिया गया होगा, वहाँ से आप एडमिट कार्ड से देखकर यहाँ भर दें। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं टू वन थ्री फोर। देखिए ये सैम्पल पेपर, एक सैम्पल answer sheet है, वो हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर। टू वन थ्री फोर। बच्चों ये बहुत सावधानी पूर्वक भरना है। देखिए यहाँ तक फिल हो गई है। इसके बाद आप देख सकते हैं अनुक्रमांक रोल नंबर इन वर्ड्स, तो इसको वर्ड्स में कैसे लिखेंगे ये भी आपके एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ है, तो आप एडमिट कार्ड से ही देख के लिखें कि इसको वर्ड्स में कैसे लिखें। जैसे ये है ट्वेंटी वन लाख, तो यहाँ आप लिखेंगे twenty one lakh fifty five thousand fifty five thousand one hundred fifty seven, one hundred fifty seven. देखिए यहाँ स्पेस थोड़ा कम है, बाकी answer sheet जो आपको मिलेगी उसमें आपके पास पर्याप्त स्पेस होगा। फादर्स नेम, तो यहाँ फादर नेम लिख देंगे, जैसे ये हमने यहाँ पर लिख दिया है। परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, देखिए जैसे आपके एडमिट कार्ड पे साइन है, जैसे आपने किए थे वही साइन यहाँ पर करने हैं। और बाकी जो डिटेल है वो स्कूल की तरफ से भरी जाएंगी। जैसे यहाँ पर सहायक अधीक्षक के हस्ताक्षर होंगे, अधीक्षक की मोहर होगी, यहाँ पर स्टैंप लगेगी।
तो बच्चों, इस तरह से इस answer sheet को भरना था और बहुत सावधानी पूर्वक भरिएगा। ये एक सैंपल के रूप में answer sheet थी जो आपको आपकी answer sheet fill करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। और बार बार आपसे कह रहे हैं कि इसको बहुत सावधानी पूर्वक भरिएगा। अगर कोई भी समस्या आती है, वहाँ पर जो अध्यापक ड्यूटी कर रहे हैं उनकी मदद आप लें। धन्यवाद।